हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टो माई चैनल तरफीज रेसिपी आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं वह स्पेशली ठंडी की सिधनों में ज्यादा अच्छे से बनाती है क्योंकि जो कंद है वह हम यूज करेंगे इस रेसिपी में जिसमें बनाने जा रहे हैं सूर्ती कंद का बजिया मतलब परपल याम से बनाएंगे हम सूर्ती बजिया है कि 250 ग्राम परपल याम लिया है मैंने जिसे मैंने भीको के रखा है पानी के अंदर 15 मिनिट से ताकि जो उसके उपर लगा हुआ मिट्टी है वो निकल जाए अच्छे से सारी मिट्टी निकल जाएगी और भी 50 ग्राम परपल याम लेना है जिसे बूला जाता है कंड कंड के साथ लेना है हमें बैटर बनाने के लिए हैं बेशन एक कप बेशन है और तीन चमच जितना हमने राइस फ्लोर लिया है चावल का लेटा लेना है हमें तीन चमच उसके साथ धनिया जीरा पाउडर हल्दी पाउडर और लाल मेश पाउडर पानी लिया है हिंग और नमक अधा चमच जितना नमक कंड का वजिया सिंपल ही रहेगा बहुत उसके अंदर एक्स्ट्रा स्पाइस नहीं रहते हैं लेकि में यूस किया जाता है अक्खा धनिया जिसे हम धनिया जीरा पाउडर बनाते हैं वही अक्खा धनिया लेना है और लेना है हमें ब्लैक पेपर तो अराउंड में ने 1-4 टेबल स्पून जितना ब्लैक पेपर लिया है और 1-4 टेबल स्पून जितना धनिया लिया है जिसे हम कूट लेंगे दगदरा, सबसे पहले हम बैटर बनाएँगे, बैटर बनाने के लिए लेना है बेसन और बेसन के साथ मिक्स कर लेना है घावल का आट्टा, चावल का आटा इसमें Balkanिप्ट करना अक्षा दिश्णियन बहुत अच्छा क्रिस्पिनेस आएगा एड़ किया हमने नमक उसके साथ एड़ करना है थोड़ा साहीं और पिर एड़ करना है हमें धनिया जीरा पाउडर अराउंड टूटेबल स्पुल हल्दी पाउडर अधर चमच लेना है हमें मेरा चमच बहुत ही छोटा है वही हिसाब से मैं मसाला सज्जेस्ट करें और उसके साथ लेना है हमें लाल मियूच पाउडर अराउंड टू सारा सुखा मसाला एक साथ मिक्स करने की बाद इसके अंदर हम एड़ करेंगे पानी और अच्छा से थीक बैटर इसका क्रियेट करेंगे दिरी दिरी करके पानी एक करना है हमें और एक्तम ही लंग्स प्री तिक बैटर रेडी करना है बहुत ही डाइलूट नहीं करना है बैटर को अब दिखसत पर है एकड़म थीक भी नहीं है और एकड़म पतला भी नहीं ऐसी कंसिस्टिशनी हमें रखनी है थोड़ा सा गाड़ा ही रखके अगर आपको वापिस लगे कि कम ज्यादा गाड़ा है भजया उतारने के बाद तो इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करके वापिसा इसका कंसिस्टेंसी कम कर सकते हैं हमारा बैटर जब तक रेष्ट लिता है मतलब 10 या 15 मिनित के लिए इसे हमें रेष्ट करें बेंगे और तब तक हम उसके उपर स्प्रिंकल करने का म मासाला और फिर याम को कट कर लेते हैं अ याम को कुट लेना है बहुत ही बारिक नहीं करना है इसे गरढ़ा याने की एक के दो स्प्लिट हो गया तो बस उर में पार नाट या और प्रिपेर करते हैं याम की स्लाइस इससे अच्छे से रगट के इसका मिट्टी का जो पी पोजिशन है वो निकाल लेंगे और अच्छे पानी से एक बार इससे वाश कर लेंगे अभी इसे हम पील कर लेंगे इसका उपर का जो छिलका है वो सारा निकाल लेंगे पिलर की मदद से पील करना है यह अच्छे से हमने क्लीन कर दिया है बस इसका हम पिसिस करेंगे स्लाइज करना है इसे हमें तो अच्छे से इसे ही मोटा मोटा स्लाइज करेंगे बहुत पतना स्लाइज इसका नहीं होगा इसलिए हम थोड़ा मोटा मोटा स्लाइस करता है यह बहुत ही चिककट होता है अंदर से बहुत ही चिपचिपा रहेगा लेकिन दूंट वरी इसके उपर नमक आएगा और बैटर आएगा तो यह एकदम ही अच्छा से पख जाएगा हमें ऑईल गरम करने रखना है और अगर आप यह स्लाइस बना के तुरंट ही यूज़ करने वाले हैं तो यह प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर थोड़ा भी टाइम जाएगा इसमें तो उसके उपर आप एक बार नमक स्प्रिंकल करके रख देजिए उसका चिकनहट भी निकल होगा मतलब कट करके आप तुरंट बनाई है तो प्रॉब्लम नहीं है अगर आपको रेष्ट देना है थोड़ा तो इसे आप थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करके रख यह हमारा तेल गरम हो चुका है बस हम इसे हम बैटर में डीप करेंगे और अच्छे से कोट करना है आगे पर स्प्रिंकल करेंगे हम धन्या और मीवी का मिश्रण और फिर इसे हम छोड़ेंगे तेल में यह जो है वह हमें धीरी आज पर कम आज पर पकाना है ताकि जो याम है हमारा कंध है वह अच्छे से सीज जाए अच्छे से पक जाए अंदर से एक बार पेल गरम होने के बाद हम आज को धीरा कर देंगे और उसके अंदर हम भजिया छोड़ेंगे दूसे तीन सेकेंड तक इसे हम थंड़ी आज पर मतलब कम आज पर पकाएंगे और उसके बाद जैसे ही वजिया उपर आथा है तो उसे हम गैस का आज पास कर देंगे और उसे अलटे पलटे गोल्ड़न ब्राउन होने तक इसे पकाएंगे अब देख सते इतम ही अच्छा से गुल्ड़न हो गया है बस इसे हम निकाल लेंगे और हल्क के हाथों से इसे थोड़ा सा एकसे सोयल कड़ाई में जाए वही पोजिशन में इसे थोड़ी देर पकर के रखेंगे कके प्लिट में निकल लिया है वैसे ही सारए कंद का भजिया चोड़ेंगी है तो प्रिंस्त रेडी हे हमारा सुर्थी कंदणा भजिया बहुत मज़ा आता है खाने का फ्रेंड्स थंडियों की सीजन में बहुत ही अच्छा कंद मिलता है उंधियू वगेरा में डाला जाता है तो बही सिजन में यह बना के अच्छा से खा सकता है और फ्रेंड्स सूरित में स्पेशली से रतालू पूरी भी बोलता है तो प्लीज ट्राइ कीजिए लाइ और शेयर करना भूलियेगा नहीं थैंक यू